Hello friends, welcome back to our YouTube channels. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि YouTube का कस्टम URL आप कैसे सेट करें जो कि ब्रांडेड हो जाता है URL आपका, और आपके URL में जो आपका चैनल का नाम है वो आ जाता है या फिर जो भी आप नाम देना चाहते हैं वो आ जाता है। दोस्तों, लास्ट इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले कि YouTube channel का नाम कैसे चेंज करें, रीनेम करें। तो उसको देखने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया कि URL कैसे चेंज करते हैं YouTube का, कस्टम URL YouTube में कैसे डिफाइन करें, वो उसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो मैंने इसलिए आपके लिए ये वीडियो बनाया। दोस्तों, अगर इससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को लाइक या कमेंट्स नहीं किया है, तो दोस्तों जल्दी से कर दीजिए और मैं शुरू करता हूँ मेरा वीडियो। सो इसके लिए आपको सबसे पहले आना रहेगा आपके, सबसे पहले आप आ जाइए आपके YouTube studio की ओर, और, और YouTube studio में आप देखेंगे तो आपको नीचे सेकंड लास्ट ऑप्शन मिलता है सेटिंग का। आप सेटिंग पर आ जाइए। सेटिंग में आप जैसे ही आएंगे तो आपको यहाँ पर आपको मिलेगा ऑप्शन चैनल। चैनल पे क्लिक करिए। चैनल पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे बेसिक इन्फो है। बेसिक इन्फो के बराबर में आपको मिलेगा एडवांस सेटिंग का ऑप्शन। एडवांस सेटिंग पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, आपको मिल जाएगा YouTube account, manage your YouTube account, और इस पर ही आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं ये न्यू टैब में ओपन होता है और यही आपके YouTube account का पूरा इंफॉर्मेशन यहाँ पे शेयर करता है। दोस्तों, अभी भी आपने अगर मेरे वो वीडियो मिस कर दिया हो पहला कि YouTube channel का नाम कैसे चेंज करें, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। बहुत ही ईजी स्टेप है, सिंपल तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। सो, ये YouTube का है और अभी हम चलते हैं हमारा URL चेंज करने के लिए। दोस्तों, यहीं पर एक ऑप्शन आता है चैनल स्टेटस एंड फीचर्स। ये आप पहले चेक कर लीजिए कि आपके क्या क्या फीचर्स आपके इनेबल हैं। आपको ये जो आपका जो URL है उसको चेंज करने का ऑप्शन आपके पास है या नहीं है। सो, यहाँ पर देखिए, ये जो डिफ़ॉल्ट चैनल के ऑप्शंस है या फीचर्स है वो सारे के सारे मेरे इनेबल हैं, और कस्टम URL का जो ऑप्शन है वो भी इनेबल है, बट मैंने उसको इनेबल किया नहीं है, मुझे यहाँ से इनेबल करना रहेगा। तो सिनेरियो वन में ये बनता है कि आप पहले ये चेक कर लीजिए, कंफर्म कर लीजिए कि आपने कस्टम URL को इनेबल किया है या नहीं किया है। देखिए, एक चीज़ और मेरे पास इनएलिजिबल है, मैं अभी मेंबरशिप अपने चैनल पर नहीं दे सकता हूँ, वो मेरे पास इनएलिजिबल है, बट कस्टम URL एलिजिबल है, बट इसको मैंने इनेबल करना है। तो वन आप इसको क्लिक करके इनेबल कर सकते हैं। दूसरा सिनेरियो हमारा ये बनेगा कि हम इसको कैसे चेंज करें। तो जैसे ही हम आपका ये इनेबल पे कर, क्लिक करते हैं और यहाँ पर ये हमारे पास ऑप्शन आ जाता है, थोड़ा सा स्क्रॉल करना रहेगा ऑप्शन, और ये ऑप्शन आप डायरेक्टली यहाँ से भी आप ले सकते हैं। आपके सेटिंग में आइए, सेटिंग में आने के बाद इसको बैक कर लीजिए एक स्टेप।
सेम ऑप्शन आपको यहाँ से एडवांस सेटिंग से भी मिलता है। यहाँ पर हम थे, यहाँ पर देख रहे थे, और यहाँ पर ये एडवांस सेटिंग है। एडवांस सेटिंग में आने के बाद भी आपको यही सेम ऑप्शन मिलेगा कस्टम URL का। अभी यहाँ पर आपको करना है कस्टम URL पे क्लिक, और जैसे ही आप कस्टम URL पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये आपको पूछेगा youtube dot com slash c slash channel का नाम, जो कि मेरा ऑलरेडी ब्रांडेड है, ये मैंने पहले करके रखा था, कैपिटलाइज भी किया हुआ है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन जो मुझे आ रहा है तो ये है, आ, मेरा ऑलरेडी नाम है, दूसरा अनकैपिटलाइज है सारा स्मॉल में, और तीसरा वेब टेक्नोलॉजी, जो कि मैंने अपने YouTube channel का नाम चेंज किया था, URL नहीं, ये नाम चेंज किया था। और उसके बाद मुझे ये ऑप्शन मिल रहा है कि मेरे चैनल का नाम प्लस सुफिक्स, क्योंकि ये नाम बहुत ही कॉमन है, पॉपुलर है, ऑलरेडी यहाँ पर किसी और ने लिया हुआ है। तो अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे मुझे कुछ सुफिक्स में आगे जो यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है कि मुझे कुछ यूज़ करना पड़ेगा, लेटर, अल्फान्यूमेरिक, नंबर, सो मैं उसको चेंज कर सकता हूँ और यहाँ से आपका URL चेंज हो जाता है। तो मुझे अभी मेरा URL चेंज नहीं करना है, मेरा जो URL है ऑलरेडी ब्रांडेड है, सो उसको मुझे एज it is रहने देना है। तो आप यहाँ से आपके चैनल का URL का ब्रांड नेम दे सकते हैं अगर आपका डिफॉल्ट चल रहा है तो। सो, दोस्तों ये था एंड ऑफ हमारे वीडियो का। मुझे लाइक एंड कमेंट्स करना ना भूलें। Thank you for watching our video. Have a nice day. God bless you. Goodbye.